कि मताईं किया बदाने आप ये देखिए ये हाइब युद् नियुव है इसकी पराई सबसे बेहतर होती है ये फरने में बहुत ज्यादा पहलात ऐकिक लेता है ये नदे दिन लेता है पीट के सकक पैकिंग की लिंग किया जाता है पै obwohl कि ऊथ अब देख सकते हैं यह अब देख सकते हैं यह और गदम बढ़िया नीम्बू है और देखिए यह फुल तयार हो गया यह यह देख सकते हैं नेम्बू कि खेती है मैं तयार हो कि कि तकाम लगए लेगे लागं पैसा दिन लगेंगे लिए जो शोटे दाने इसमें कम तीन महिने लगेंगे तीन मेहने बाद ये नीबू इस साइज में ऐसे पक्ते नंप पीले रूप में होका त्यार हो जाएगा अब ये चोटे लगे हुए हैं अब यह स्टार्ट जाएंगे एक दो मेहने बाद तो टोड़ा चुलो जाएगे और यह चोटे दाने यह आपको मिलेंगे सबसे बहता ही सबसे बहते हरता है यह फरने में बहुत ज्यादा अपसद करते हैं तो अभी इसको तोड़ने के बाद कागज में लपेड़ दिया जाता है और जिसकी पैटिंग होती है पैकिंग होने के बाद ये पग जाता है पीले रंग जाता है और असानिस इसमें रस निकाल सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं, यह नींबु है, यह इसे hybrid नींबु कहा जाता है और यह आप देख सकता है, यह बहुत ज़्यादा रसीला होता है, अभी इसकी height और ज़्यादा बढ़ेगी अगर आपको चाहिए तो आप संपर कर सकते हैं यह आपको मोहिया गरा दिया जाएगा बहुत ही बढ़िया हाईजैनिक तरीके से एकदम यहां से निकलेगा सीधा आपके तक पहुचेगा कहीं रुकेगा नहीं और डारेक्ट पेड़ से तूपने के बाद आपको दिया जाए अब उसके बाद फिसको तोड़ के कागज में लपेट के इसको पैकिंग किया जाता है पैकिंग चलने के बाद यह फिर पीले रूख में आ जाता है उसके बाद इसको असानी से हम काट किसकते हैं इसमें असानी से रसान कर सकते हैं तो आप यह देख सकते हैं यह और गैनिक नेमबू एक दम बढ़ए नेमबू है देखे आप संपर्ट कर सकते हैं आपको एक दम बढ़ए हुषित रीड में जो है दे दिया जायेगा और यह देखिए एक दम और गणिक यही से तोड़ा जाएगा अब ही एक आपके सामने तोड़ा हो और एक यह देखिए लगा है और यह नेम्बू आपको दिया जाएगा एकदम बेहतरीन महिया कराके और यह देखें यह पूरा हमारा बाग है आप देख सकते हैं एकदम बेहतरीन नेम्बू का नमस्कार मैं हूँ एहमर अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और हाँ सस्क्राइब करना न भूले धन्यवाद